बिसमिल्लायर मारी अस्सलाम उलेकूम वर्क्षीट के दो चार क्लासें जो आप लोगों को तीन क्लासें जो पिछली वीक में दी थी उन क्लासें के अंदर अगर आपको याद हो वर्क्षीट पूरी समझाई थी लेकिन उन कैमरा वर्क की वज़ा से कुछ ऐसा था कि उसकी कोशिश कर रहा हूं कि यह वर्क्षीट आपके सामने दुबारा रखूं और एक दफ़ा आपको दुबारा सब्भाद हो ताकि किसी भी प्रसिंग की आपको कैमरे की कॉलिटी की वज़ा से जो प्रॉब्लम्स थी वो सॉल्व हो जाएं देखें वर्क्षीट के लिए सबसे का कॉलम ट्राइल बैलेन्स एज्टे अच्जेस्मेंन इंगामिस स्टेटमेंट और बैलन्स थीट और ने फ़त्षओंों के विर्कषीट क्यों के श्यूं कर दृट्वD होंगे वज़िया हैं तो इसे लियर इनको दुए उल्चम्ल में वर्क्षीट कर दाए ठीक है जिसमें आमाउंड लिखी होती है बहुत सारी स्वाल हैं कि वर्कशीट आखिर क्यों बनाते हैं जहन में अगर आपके सवाल है तो देखिए वैसे तो वर्कशीट का जो बुनियादी परपस या में मकसद है वो यह है कि यह हमें डिजिजन मेकिंग में फैसिलिटेट क होती है या कोई भी एक ऐसा पीसवा पिपर होता है जिसके बहुत सारा डेटा एकटा कर लिया जाए तो शीट को वर्कशीट के नाम से याद रखा जाता है यहाँ पर बेसिकली जब हम वर्कशीट का जिकर करते हैं विकॉम पार्ट बन में तो वर्कशीट से मुराद यह 10 क बहराद विकॉम पार्ट बन के अंदर भी वर्कशीट यही है कि हमारे सामने यह 10 कॉलम है जिसका फॉर्मेट आपके सामने मौचूद है इसको बनाने का मकसद जैसे कि मैंने भी बात कही कि महीन मकसद इसका होता है कि यह मैनेजमेंट को डिसिजिजन मेकिंग में हेल्प आ मैं आपके सामने रखता हूँ कि देखें अब यह वर्कशीट एक आपके सामने बनाई भी है अब इस वर्कशीट की मदद से हमें अंदाजा हो जाएगा कि जनाब वर्कशीट पूरी एक डिटेल को बना रही है कि भाई इस बिजनस के पास कितनी बिगनिंग इन्वेंटरी लेकिन इसको कैसे बनाना इसके लिए मैं दुबारा से इस पेट पर जाता हूँ तो सबसे पहला गाम आपने और कुछ नहीं करना करना यही है कि एक वर्कशीट का कोश्चन उठाइए टायल लाइट जब मांगे आप से तो आप इस तरह से पेज पर लाइन लगा लेजिए याद रखिए कि दो पेज इस्तेमाल कीजिएगा हमने सामने और सभी जो वर्कशीट को अधितन को तीक आप समझांगा एक थीनौष बिजनेस है फिर ये ट्रेडिंग बिजनेस जिसमें मौझूद होगा प्रियॉडिक से पर्पिचुल सिस्टम में और तीसरा ये है प्रियॉडिक सिस्टम तो ये तीनों वर्कशीट में कोशिश करूंगा कि इसी निशिस्ट में या एक इसमें आपको वीडियो में समझा सकू तो पहले आपने कॉलम ट्रॉग किया उसके बाद एक कुस्चन निकालेंगे आप कोई भी कुस्चन हो उसका सवाल आप जानते हैं कि जब वकशीट का आता है तो उसमें आपको ट्राइल बैलन्स को कॉपी कर लीजिएगा सिरियल नंबर यहाँ पे मैंने सिर्फ अपने लि सवाल में शुरू कर रहा हूं करना आपके लिए वो दोनों फॉर्मेट थे आप एक साइड में अगले पेज पर कहीं भी आप उसकी अर्जेस्टिंग इंट्री बना लीजिए जो एजस्मेंट डैटा दिया अब इस वाग मैं अट्जेस्टिंग इंट्री को डिसक्स नहीं यह कोई जरूरी न है कि आप इसी पीट में बनाई किसी अलग अगले पर बना सकते हैं और इसको कोई ज़रूरी नहीं है क्यों कि असल नम्बर है वर्क करके डेट डाल देंगे ठीक है ट्राइल बैलेंस को अपी कर लिया आपने फिर आपने अज्जेस्टिंग इंट्री को इस जगा पर मैं फीट करना सिखाता हूं कैसे करेंगे जब अगला काम यह करना है कि आपने यहां पर बलका अगर आप कहते हैं तो मैं एक काम यूं करता हूँ कि यह वाली क्यूंड करके अगर मैं इस चीज़ को इस साधा वाले पर ले आता हूँ शायद यहां मौजूद भी होगा मैं एक सेकंट है रहा हूँ यहां पर लेकर आया मैं और मैंने जनाब यह एड़िस्टिंग इंट्री शो कर दिया ठीक हो गया अब सुनते जाईए और से क्या है अब आपके पास यहां पर मौजूद था आपने क्या किया कि जनाब आपने पहले एड़िस्टिंग डाली ठीक हो गई बात एड़िस्टिंग डालते ही अब आप इस एड़िस्टिंग इंट्री पे जाईए करसन अदर आ रहा है और देखिए कि इस क्या एड़िस्टिंग इंट्री है office supplies expense debit office supplies credit यहाँ पे कौन सा account मौझूद था office supplies मौझूद था तो कौन सा account आप open करेंगे इस जगा पर लाजमी सी बात है आप यहाँ open करेंगे office supplies expense क्यों क्योंकि office supplies already मौझूद था हम open करेंगे office supplies expense office supplies expense आठ हदार से debit हो रहा था इसको 8000 से debit करती जी और office supplies 8000 से credit हो रहा था इसको 8000 से credit करती जी ठीक हो गई बात फिर दूसरी entry पे आईए क्या है prepaid rent rent expense क्या मौझूद है यहां पर ढूढ़िए तो यहां मौझूद है rent expense तो यहां नीचे पर आप कौनसा account खोलेंगे prepaid rent और prepaid rent क्या हो रहा था 20,000 से debit हो र सामने credit कर दीजिए 20,000 से फिर देखिए salaries expense और salaries payable है कौनसी चीज़ यहां मौझूद है तो यहां salary expense मौझूद है तो कौन सा account खोलेंगे आप salaries payable salaries expense debit हो रहा था salaries expense के सामने debit में लिख दीजिए 4,000 के amount salary payable के सामने credit में लिख दीजिए 4,000 के amount फिर क्या है consulting fee और un-earned consulting fee यहां देखिए क्या था consulting fee था कौन सा account खोलेंगे आप un-earned consulting fee अनन कंसल्टिंग फी क्या हो रहा था क्रेडिट हो रहा था और कंसल्टिंग फी क्या हो रहा था डेबिट हो रहा था फिर डेप्रिसेशन एक्सपेंस ले ले आपने फिर डेप्रिसेशन एक्सपेंस के नहीं अकाउंट है यहां पर अलाउंसेस फॉर डेप्रिसेशन है नहीं वो भी नहीं है तो आप जब दोनों नहीं है तो आप दोनों अकाउंट ओपन करेंगे फिर क्या है जनाब फिर हमारे नदर आ रहा है एडवर्टाइजिंग एक्सपेंस और प्रीपेड मौझूद है उपर नीचे हम अकाउंट खोल देंगे एडवर्टाइजिंग एक्सपेंस का एडवर्टाइजिंग एक्सपेंस डेबिट हो रहा है प्रीपेड एडवर्टाइजिंग मैंने यहां पर आके यह इसको देख लिया ठीक है वही चीज है बस मैंने रखा था कि कोई इस काम कम से कम करना पड़े तेजी के साथ आपके सामने कर सकूँ ते एक ही चीज को यह हो अब यहां तक आने के बाद अब आपने बनाना है अज्जेस्टिट ट्राइल बैलेंस ठीक अगर वह अज्जेस्मेंट में भी डेबिट में है तो डेबिट और डेबिट प्लस हो जाएगा क्रेडिट में है तो क्रेडिट और क्रेडिट प्लस हो जाएगा अगर वह डेबिट और इधर क्रेडिट है तो माइनस होगा और अगर क्रेडिट और डेबिट है तो माइनस ह जगा हैं तो प्लस होंगे अगर अलग अलग जगा पे होंगे तो माइनस होंगे ठीक है और फीगर वहां आएगी जहां पर वो बड़ी फीगर होगी कैसे अब देखिए मिसाल के तौर पर अगर हम बात करें कैश की तो कैश में कोई एड्जेस्मेंट नहीं है तो कैश सीधा वैसे ही आपके पास एक लाख रुपए आ जाएगा इसी तरह अगर आप देखें तो आपके पास अकाउंट रिष्टेवल में भी कोई एड्जेस्मेंट नहीं है यह भी एड्जेस्मेंट पर आ जाएगा क्यों क्योंके ट्रायल बैलस में डेविट साइड में था एड्ज डेविट साइट पर क्योंके यह एक बड़ी फीगर डेविट में लेख तो इसी तरह समझ में आती है बात दुबारा देखिए ऑपिस अप्लाई दसदार डेविट था एड्जेस्मेंट में क्रेडिट हो रहा था फिर डेविट साइट पे कितना आ गया दो हज़ार इस वा कोई adjustment नहीं थी कुछ नहीं था as it is debit site पे आ जाएगा अब अगर आप देखे वसीम capital तो यह credit में था इसमें कोई adjustment नहीं थी यह वैसे कब ऐसे credit में आ गया I hope कि बहुत असान सी बात है ड्राइंग वसीम यह भी वैसी आ जाएगा बेगार किसी सुगे लेकिन अब यहां देखिए यह 4,000,000 से डेबिट हुआ था तो क्या होगा माइनस होगा यहां credit है और यहां debit है तो माइनस होके लेकिन किस site पे आना चाहिए तो बड़ी figure क्योंकि credit की है तो चाललाव से माइनस कीजिए यह देखिए 385,000 credit site पे आ जाएगा इसी तरह इस चार हजार यह debit है यह भी debit है दोनों प्लस होके 35,000 debit site पे अब देखिए 60,000 से debit है और 20,000 से credit है तो 40,000 से debit में आएगा इसमें कोई पर्क नहीं वैसी इसमें कोई चेंजिंग नहीं यह भी वैसे ही आते जाएंगे बैगर किसी परिशानी के जहां पे हैं महां shift हो जाएंगे बैगर उसके कोई आपने कोई कारना मानी करना कुछ नहीं करना यह दोनों अपनी जगा पर वैसे ही आ जाएंगे और इसके बाद अगर आप देखें तो इसका total करके देख income statement और balance sheet income statement और balance sheet में हमेशा याद रखिए कि जब आप ले जाएंगे तो income statement में तमाम expenses और तमाम revenues और उनके contra आएंगे ठीक है और balance sheet में आएंगे assets, liabilities और honor equity rewind करके दिवारा तो सुननी दिएगा कि मैंने क्या कहा है वैसे तो याद रहेगा क्या करते जाएगे अब देखिए सिर्फ आप account को पढ़िए और जहने बज रखिएगा कि account के nature के हिसाब से आपको ले जाना है और यह वाली figure लिएगा adjusted trial balance की यानि अब जब आप पढ़ें यहाँ देखे तो nature यहाँ बस ख्याल यह रखना है के cash एक asset होता है मगर इस जड़ा से नहीं उठाना है यहाँ से उठाना है क्योंकि बाद आपकाद इस वाली figure में change होता है तो कैसे करेंगे देखते जाएए cash अब मैं एसा एक्षट को देखिए cash पहला account है cash की nature क्या है asset है तो cash की nature अगर asset है तो cash balance sheet में आएगा कहां debit side पे देखिए debit side पे आगया cash के बाद account usable इसकी nature भी asset होती है और यह भी कहां आना चाहिए balance sheet में किदर आएगा debit side पे यह debit side पे आगया prepaid advertising 40,000 है लेकिन 40,000 है trial balance में है असल में हमें adjustment में देखना है कितनी है 5,000 है तो prepaid advertising की nature भी asset होती है तो asset होने की वज़ा से यह भी balance sheet में आएगा office supplies सिर्फ supplies जब लिखा वा हो तो वह asset होता है हाँ expense होगा तो expense है इस पर office supplies है यह भी asset है यह भी balance sheet में आ जाएगा office equipment की नेचर भी asset होती है balance sheet में आ जाएगी इसके बाद क्या है capital है capital की नेचर आप capital जो है ओनर एक्विटी या capital यह liability balance sheet के credit साइट पे जाएगा यह देखी credit साइगा वसीम ट्राइंग contract capital capital जहां किया है वहीं जाएगा वहीं जाएगा यह और आप देखिए यह लेकिन debit side पर क्यों debit side पर क्योंकि इसका balance debit में था तो debit में आया ठीक है यहां कोई balance जहां है वहीं आएगा कोई changing नहीं होगा सिर्फ नेचर अब consulting fee consulting fee द्रसल income है यह revenue fee है ना consulting का मतलब से इतना सा है कि doctor जैसे consult करने के पैसे लेता है वैसी coaching fee, consulting fee, service fee, whatever fee तो यह revenue है यह अब income statement के credit side पर आझाएगा sales expense expense है income statement के debit side पर आझाएगा insurance expense expense है debit में आझाएगा Karaट expense expense है debit side पर ठीक है, इसके बाद office supplies की nature भी expense है expense debit side पर आझाएगा उसके बाद prepaid rent है, prepaid rent की नेचर क्या होती है, क्या expense होती है, नहीं, prepaid rent की नेचर asset होती है, balance sheet में shift करेंगे, फिर salaries payable, liabilities है, यह हमारे पास कहा जाएगा, यह जाएगा balance sheet में, अनार्ण consulting fee, अनार्ण जब है तो अनार्ण की नेचर भी liability होती है, यह भी balance sheet में जाएगा, depreciation expense, expense है, income statement में, allowance is for adoption, चुके contra asset है, तो contra asset, asset की तरह जाता है balance sheet में, लेकिन credit side पे, आफिर में जब यह काम कर लिया, तो क्या करिएगा, यह चारों total आए आपके पास, ठीक है ना, यह चारों total को अगर आप गोर से देखिए, तो यह चारों total अलग अलग है, यह कितना आया, 164, यह कितना आया, income statement का debit कितना आया, 164, income statement क्रेडिट कितना आया, 385 balance sheet का, 932, credit कि 711, अब इसका debit और इसका credit का फर्ख लिजे, मैं इसको दोरा different color से वो कर देता हूं, यह देखिए, तो इसके debit और credit का difference 221 आ रहा है, और अब इनका अगर आप देखिए, तो इनका जो debit और credit का difference नदर आ रहा है, वो नदर आ रहा होगा आपको, वही 221, यह आप इसमें से minus क कर देंगे इन दोनों को, पेद, और यही इसका सही है कि दोनों का difference बराबर होगा, और च्योंकि यह 221 वहां लिखना है, जहां कमी है, इधर 385 है, इनकम स्टेट्मन का revenue 385, जबके expense 164, तो इसको इसको इसके net profit हो रहा है, कितने का? तो net profit हो रहा है, 221,000 का, और यही चीज balance sheet में ज़्यादा इसलिए होती है कि profit होने से asset बढ़ जाता है asset side बढ़ा दिया है capital में इतना पैसा मजीड एट हो जाएगा this is the way आपको worksheet लेके चलना है बनानी है रखनी है तो ये जहन में रखिएगा पहले आपने करना है इसी तरह से और इसी लेके चलना है अब ये था एक service business का कैसे पैचाना तो ये मैं पहले भी बता चुका हूँ service business में sales नहीं होती है sales नहीं होती है तो merchandise नहीं होती है ये सब चीज़ें मौझूद ना होने की वज़ा से service और सबसे आसान वर्क्षीट service business की है इसके बाद एक और सवाल वर्क्षीट का अगला ये देखिए ये question है 2005 private का ये वाला था 2006 regular का ये था 2005 private का ये भी वर्क्षीट के सवाल है लेकिन ये वर्क्षीट के सवाल में sales मौझूद है तो ये service business नहीं है ये एक trading business है लेकिन trading business में यहाँ पर merchandise inventory है और cost of goods sold है बस यही फर्क सहन में रख देगा इसको कैसे करेंगे तो सबसे पहला काम यही है कि देखिए adjusting entry बनाई वी है इस adjusting entry को यहाँ incorporate कि अब यह पहले जबनी वी है मैं इसको बिटा नहीं रहूँ आप देख सकते हैं कि un-un revenue था un-un revenue 48,000 से debit और commission revenue 48,000 से credit था यहाँ मौझूद था un-un revenue तो हमने कोंसा account खोला commission revenue उसको 48 से credit किया un-un को debit किया इसी तरह rent expense को लेकर आए क्योंकि prepared rent मौझूद था इसी तरह से wages expense को लेकर आए wages pay bill खोला हमने वहाँ पे क्यों में देखना पड़ेगा क्या हुआ हुआ है depreciation expense कहां चला गया 24 24 24 एक सेकर पॉस कर रहा हूँ मैं भी सही करके बताता हूँ तो यह मैंने थोड़ा सा रहे गया था शाहद एक तो मैंने इसको दोबारा attempt किया है और यह देखिए आपके पास depreciation expense तो यह depreciation expense और allowances for depreciation चुके नहीं था मौझूद तो फिर वही दोनों account खोला 5000 से debit 5000 से credit बैड़ेट इक्सपेंस अब देख सकते हैं कि आप adjustment का टोटल यही आ रहा है अब यह आने के बाद इसके बाद आप आपने यह complete किया इसी तरह से फिर आप adjusted trial balance जो है वह आपके पास क्या नदर आ रहा है तो cash debit side पे था debit side पे आ जाएगा कोई adjustment नहीं as it is merchandise inventory याद रखना अब यह merchandise inventory की nature अगर cost of good sold के साथ है तो यह merchandise inventory की nature asset होती है और यह debit site पे आएगा यह देखिए ठीक है मैं दवारा repeat करूंगा अभी इस नहीं equipment कोई change नहीं drawing कोई change नहीं क्योंस्ट पूट्स रोल कोई change नहीं utility expense कोई change नहीं लेकर यह वेज़ाद expense दोनों 45 और 7000 debit में है तो दोनों प्लस हो जाएंगे आप यह देख सकते हैं credit or debit है माइनस होके 6000 आ जाएगा capital as it is आ जाएगा sales as it is आ जाएगी और bond pay liability होती है as it is आ जाएगी उसके बाद यह commission revenue as it is आ जाएगा rent expense debit में आ जाएगा यह 7000 आ जाएगा यह 5000 आ जाएगा यह 5000 जैसे जैसे figure है वैसे यह figures यहां आ जाएगी आपको बेगार किसी और इसका दिन है total कर लीजिए यह देखिए मैं फिर इसको यह इसको जिस्ता स्लेक करते हैं तो total दिखा देता आप इस जानिव जाकर जेख सकते हैं यही है पांच लाग 31,840 जो total आ रहा है इस column का भी total पांच लाग 31,000 तो यह अजिस्टर ट्राइल बैलेस्ट है ठीक है अब क्या करना है अब हमें income statement में बैलेंशीट में ले जाना है और nature वही income statement में revenue और expenses जबके balance sheet में assets liabilities capital और revenue आएंगे तो यह देखिए cash cash की devoir में अगया merchandise inventory जब cost of kids掌 के साथ trial balance वाली है यह asset asset balance sheet में आईगी prepaid rent asset ہے balance sheet में आएगा account riceable asset Ki iemand asit balance sheet में आएगा drawing, Livree n Conrad capital है balance sheet में आएगा, Cost of Goods gaud की नेचर expense होती है income statement के debit में आएगा、 utility expense इंकम स्टेट में वेज़ एक्सपेंस एक्सपेंस है यह ख्याल रहे कि लेकिन यह 45,000 नहीं आएगा इसे ट्राइल बैलन्स का आएगा बावन हजार फिर उसके बाद अनार्ण रेविन्यू अनार्ण रेविन्यू की नेचर लाइबिलिटी है बैलन्स शीट में आ जाएगी क इंकेंस इंकम स्टेटमें के डेविट में जाएगए और अलॉञोंस और 타法 बैलन्स शीट में जाएगा लेकिन और अलाउंसेस पॉर बैड़ेट कॉंट्रा एसेट है यह भी बैलंशिक में जाएगा लेकिन क्रेडिट साइट पर अब आपने चारों का टोटल किया इस दफ़ा देखिए क्रेडिट साइट का टोटल दो लाग बत्तिस दार आ रहा है जबके डेबिट का टोटल दो ड़ा त इक्सपेंस डेबिट में जो होता है न यह एक्सपेंस है और क्रेडिट में जो होता है यह रेविन्यू है तो सोचो एक्सपेंस ज्यादा है रेविन्यू कम है तो यह जो है नेट लॉस होगा इनको देखिएगा ठीक है यह नेट लॉस है इनका और यही चीज है कि जितने स से यह debit side पर होगा उतने से ही उसी के difference से credit side पर होगा अब ये बात तो मेरा खाल आप सबकी समझ में आ गई होगी इधर देखिए अब जरा जहन में रखिए आपको debit of profit profit और loss कहते पर देगा तो पिछला सवाल देखिए इसका credit 385 था debit कम था तो जब credit ज्यादा है revenue ज्यादा है expense कम है तो profit जबके इस सवाल में credit ज्यादा कम है और debit ज्यादा है income statement की मदब से मालूम कर सकते है profit है या loss है मगर आखरी ये बराबर होगा तो ये वाला सब इस था सबसे आसान होता है कोई inventory का नहीं मसला सीधा-सीधा लेकिन ज sales से आपको पताते जाएगा trading business है trading business है फिर देखिए inventory है और cost of goods sold है तो जिस तरह समझाया उस तरह ले जाई है मगर अब एक आखरी सवाल जो के periodic business के हवाले से है और इसमें अगर आप देखेंगे तो merchandise inventory होगा इसको करने के 2-3 तरीपे है अब इसका सबसे बड़ी पहचान तो यही है कि इसमें merchandise inventory sales होगा लेकिन sales के साथ purchases होगी cost of goods sold होगा इस सूरत में merchandise inventory हमेशा beginning होती है चीके तो बहराल अब इसमें मैंने देखो कोई और काम नहीं किया सारे adjusting entry फूइड की अब इसको मैं मिटा नहीं रहा हूँ यह देखें सारी adjusting इंटी इसी तरह से कर दी और merchandise inventory अब काम कर दिया तो अब मैं ट्राइल बैलन बनाता हूँ याद रहे मैंने से दुबारा इसलिए बता रहा हूँ किसमें beginning inventory है इसमें ending inventory है तो उसको किस तरह deal करें और इसमें एक और चीज भी आ जाती है जिसको हम कहते हैं क्या purchases पिछले वाले में purchases नहीं होती उस वाले में क्या था अगर note करें तो cost of good sold था इसमें एक ही inventory होती है जबकि इसमें दो inventory होगी beginning भी होगी और ending का एक तरीका यह है कि ऐसी जैसे entry बनाई थी उसी तरह से entry को feed कर दें debit और credit में लिखते हैं ठीक है और उसके बाद अब आप आजाईए यहाँ पर feeding एट अजिस्टर ट्राइ वो खतम कर दिया था देखिए मैंने एजस्टर ट्राइल बना दिया ठीक है अब सिर्फ और सिर्फ काम क्या है एजस्टर ट्राइल बैलन्स भी हमारा equal होगा बराबर होगा चेक कर सकते हैं यह total किया मैंने कितना आ रहा है 96 तो 99600 इधर भी और इधर भी total करता हूं तो 99600 बर बिगनिंग इन्वेंट्री याद रखो कि अगर फिर दोर आ रहा हूं परचेज़ आ गया तो यह इसमें अगर इन्वेंट्री है तो नहीं भी लिखावा है तो यह बिगनिंग है और इसकी नेचर एक्सपेंस है लेकिन अगर यह cost of goods sold वाले ट्राइल बैलन्स है तो उसमें मर्चनडाइज आ इन्वेंट्री की नेचर हमेशा asset होगी एक ही होगी में कोई ending inventory कभी नहीं होगी कहीं भी adjusting इने लेकिन जब ये वाला trial balance आएगा जिसमें purchases होगा तो इसमें जो trial balance वाली होगी वो हमेशा beginning होगी और उसकी nature expense होगी और वो हमेशा income statement में आएगी जबकि इस मर्चनडाइज इन्वेंट्री की नेचर एसेट होगी और वो बद वैलन्स शीट में आएगी है देखो बैलन्स शीट में लिखा है लेकर इसमें जो बिगनिंग है वो इनकम स्टेक्मेंट में आएगी ठीक है यह फर्ख ज़रा सा जहन शीन कर लो बिल्कुल आसान हो जाएग प्रिपेड रेंट एसेट है बैलन्स शीट में फ़र्णीचर एसेट है बैलन्स शीट में एक्यूमलेटि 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 एक् income statement में Contra expense है Contra expense होने की वजह से यह भी आएगा income statement में लेकिन credit side पे transportation in nature expense income statement में salaries expense क्या होगी नेचर expense income statement में income statement having income statement में allowances for bad debt contra asset है balance sheet के credit में depreciation expense expense है rent expense I hope कि यह न expense है debit side पर commission income revenue है income statement के credit side salary payable liability है balance sheet के credit side पर अब आ जाता है merchandise inventory ending जैसे मैंने बता है कि इसके दो तरीके और मैं भी दो तरीके बताने जा रहा हूँ तो merchandise inventory ending का अगर जब तुमने adjusting entry पूरी तरह बना दी गौर सा सुनना adjusting entry पूरी तरह बना दी तो जहन में अची तरह रखो कि ending की अब nature asset है और इसको balance sheet में ले जाओ लेकिन यह जो पसके against है income expense and revenue summary तो यह revenue के साथ है याद है adjusting ending inventory close भी revenue के साथ होती थी इसलिए इसको income statement के credit में ले जाओ तो याद रखो अगर entry बनाते हो तो entry बनाने के बाद ending inventory को balance sheet के debit में और expense and revenue summary तो expense and revenue summary की जगा मैंने आपको पहले ही बताया था कभी profit और loss account हो सकता है कभी income और loss summary account हो सकता है इसको हमेशा credit में लेना ये लेते ही आप देख सकते हैं के debit side और credit side बिलकुल equal होगा ठीक है और ये आप आप निकालें इस दफ़ा भी अगर आप note करें तो balance sheet का credit side कम है worksheet का credit side कम है और debit side ज्यादा है तो ये भी loss है आपके लिए ठीक है इस सवाल में भी 5900 का loss हमें नदर आ रहा है तो अच्छा अब एक आखरी बात ये है कि अगर merchandise inventory ending को बागी सब चीज़ वैसी है लेकिन इस ending को अगर हम इस तरह ना करना चाहें तो इसका एक और तरीका है और वो तरीका ये है कि आप यूं भी कर सकते है merchandise inventory ending को 2010 प्राइविडी देखिए कि बजाए इसके कि आप merchandise inventory के यहां पर मैंने merchandise inventory की entry बनाई थी ना यहां मैंने entry नहीं बनाए हम entry नहीं बनाते और ना हम यहां पर जैसे मैंने इस तरह पूर्स किया था कि पहले adjustment में लिखा फिर register trial balance में लिखा आप फिर यहां लेकिन देखो main कहा लिखा balance sheet के debit में और income statement के credit में तो दूसरा तरीका यह होता है कि बाद वकात हमें ending inventory की एक line लिखते हैं और कहीं नहीं लिखते हैं सब column नहीं लिखते हैं direct ले जाकर income statement के credit में और balance sheet के debit में लिख देते हैं तो यह तरीका भी सही है क्योंकि purpose यही था कि वो income statement के debit में आए balance sheet के debit में आए और income statement के credit में आए अब चाहें entry बना के proper लिखे या हम इसको उठा के direct place